आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करेंगे आज OMAXE के बारे में। तीन बहुत अच्छी खबर लेके आए हैं आपके लिए और काफी लोग इसमें हायर लेवल पर फंसे हुए हैं। तो दोस्तों अब यहां पर वॉल्यूम वगैरह ठीक-ठाक होने लगा है, आप चाहें तो अब ये स्टेबल जोन में आ चुका है। शॉर्ट टर्म के लिए कुछ क्वांटिटी और इसको ऐड कर सकते हैं ताकि आपका एवरेज कम हो जाए। Please consult your financial adviser. अब देखिए वॉल्यूम यहां पर आने लगे हैं। ये जल का चार्ट पर सीधे देखते हैं सबसे पहले कि वॉल्यूम की क्या बात कर रहे हैं हम यहां पर। तो आज का अगर देखें तो आज का भाव चौहत्तर रुपए से चलकर 87 तक हाई गया है और 83 का अभी थोड़ा सा नम रुख दिखा रहा है क्योंकि सेंसेक्स भी थोड़ा सा नीचे का प्रभाव बना रहा है। वॉल्यूम की दृष्टि से जैसा हमने बताया वॉल्यूम काफी अच्छे आ रहे हैं। यहां तक वॉल्यूम रहते थे करीब मे बी एक लाख शेयर ट्रेड होते थे, पर अब आज के दिन का अगर देखेंगे वॉल्यूम तो यहां पर करीब करीब 6 लाख वॉल्यूम है। तो ऑलमोस्ट दुगना वॉल्यूम हो गया, 6 गुना वॉल्यूम हो गया है जो नॉर्मल वॉल्यूम रहता है इसका यहां पर। तो अब और पिछले टाइम पर भी इसने काफी अच्छा वॉल्यूम किया था, 4 लाख तक के वॉल्यूम यहां पर आने लगे थे। तो ये एक अच्छी रेंज बन चुकी है। अब इसकी जो साठ पैंसठ से 70 रुपए की रेंज है, जो बहुत अच्छा बेस बनके इसने काफी अच्छा टेक्निकल बाउंस बैक दिखाना शुरू किया है, जो कि एक रीजनेबल एक्सपेक्टेशन है स्टॉक की। अब काफी टाइम से इसने करेक्टिव मोड में था, तो यहाँ पर एक सबसे अच्छा वॉल्यूम आना अच्छी बात है। वॉल्यूम बढ़ रहे हैं, इनके डिमांड प्रोजेक्ट की वॉल्यूम बढ़ रही है और ये कॉस्ट को अपना कम करने की कोशिश करें जिससे ताकि बेनिफिट जो है कस्टमर को दे दिया जाए। इनका ऑब्जेक्टिव है डेप्ट फ्री बनाने के लिए। आइए चलकर समझते हैं। तो देखिए उससे पहले एनवायरमेंट फ्रेंडली कितने अच्छे बन रहे हैं। इन्होंने OMAXE चौक जो दिल्ली एनसीआर रीजन का एक इनका हाई एंड प्रोजेक्ट है उसको कहा है कि वहां पर एक्यूआई लेवल 50 या उससे नीचे मेंटेन करेंगे, जो कि गुड कंसीडर किया जाता है। इसके लिए उन्हें Honeywell Automation लिमिटेड के साथ में ऑलरेडी साइन अप करें। तो सेंट्रलाइज्ड एयर फिल्ट्रेशन का काम करेंगे, तो लोग बाग आराम से इस मॉल में जाकर अपना काम कर सकते हैं। और इन्होंने ट्वेंटी फाइनेंशियल ईयर 2023 तक डेप्ट फ्री होने का एक ऑब्जेक्टिव रखा है सेकंड क्वार्टर में। तो ये एक अच्छी बात है कि कंपनी अपने शेयर होल्डर के लिए कुछ सोच रही है। और अभी यहां पर इन्होंने कहा है कि एनफ स्पेस इन्होंने सोल्ड कर लिया है टू कवर द प्रोजेक्ट्स. 1200 करोड़ की बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो सरप्लस दे रहे हैं उससे ये डेप्ट कम करने की कोशिश करेंगे। इनके सी मोहित गोयल जी ने कहा है कि कंपनी अपनी strategic investing large integration township के जो उनके प्रोजेक्ट्स हैं अब वो फुल फ्रूट्स देना शुरू कर दिए, जिससे इनके अच्छे रिटर्न आने शुरू हो गए और डेप्ट फ्री करने का इनका ऑब्जेक्टिव पूरा हो जाएगा। तीसरी खबर, इनके जो प्रोजेक्ट है जैसा हमने बताया काफी अच्छे प्रोजेक्ट हैं। एनसीआर में इनके बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट है, लुधियाना में बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट है, तो वो इनको अच्छे फ्रूट अप देना शुरू कर दिया। यहाँ पर टेक्निकली ये अच्छे लेवल पर है। यहाँ पर कोविड का इंपैक्ट थोड़ा सा नेगेटिव रहेगा, बट जैसे जैसे कोविड का इंपैक्ट खत्म होना शुरू होगा वैसे वैसे स्टॉक का अच्छा भाव चलना शुरू हो जाएगा। हमने इसको हायर लेवल पर बिल्कुल रिकमेंड नहीं किया था और हमारा टारगेट था कि शायद ये 65 तक आ सकता है, बट अगर आप इसको रिकंसिडर करें इसकी वैल्यूएशन की दृष्टि से 70 एक बहुत अच्छी रेंज है इसकी। यहां से इसने बाउंस बैक दिखाया बहुत अच्छा। देखिए हमारा पोर्टफोलियो साइज 81% इंक्रीज हुआ है दो महीने के अंदर। अगर आप हमारी मंथली सर्विस चाहते हैं तो मेल ड्रॉप कर सकते हैं। आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत है। जय हिंद, जय भारत, बाय।